तो हेलो गाइज मेरा नाम है करन और आप देख रहा हुश्टिन नेक्स तो अज की इस वीडियो मेरी दूसरी वीडियो है सेकंड पार्ट है तो इसका पहला पार्ट में बना चुका हूँ अगर आपने वाला पार्ट नहीं देखा है तो आप जाके जरूर देखिए उससे इससे उस में मैंने मतला की रिक्वर्मेंट्स के रिकॉमेंड़ रिकॉर्मेंट्स इस सब के बारे में बताया है तो पहले जाके आप उसको चेकाउट कर लीजेगा अगर आप नहीं देखा तो मैं आप इसको डिस्क्रिप्सिन में वीडियो का लिंक देदूंगा और और का चाल सबसे अलोकर और शबसे आप सबसे के बारे में इसमें और है। है haveptic feedback अगर आपको मैं बताऊं क्या होते तो जैसे आप कोई भी फोन ही फोन हमी हुता है वह support अलग- अलगस फोह नहीं मिलता है अधर आप फोन को ऐसे आब कुछ भी button प्रेस्करते हो उपर-नीचे swipe वह अलगक से feedback मिलता है जैसे अगर अवाज नहीं आती जैसे टैपिंग करते समय एक feedback सा मिलता है आपको motorola के phones में hectic feedback बहुत सही मिलता है तो इसमें भी hectic feedback देखने को मिलेगा तो बहुत सही चीज है मजा आएगा मैं तो सबसे interesting हुँ इसी चीज के बारोए hectic feedback के बारह में अब बात करने में गेम क्या paid होगा या free होगा तो सिंपल सी बात है जैसे पहले आया था PUBG Mobile तब फ्री गेम था तो यह भी अफकॉस फ्री ही होने वाला है तो आपने कभी सोचा होगा कि गेम्स फ्री तो होते वह पैसा कहां से कमाते हैं चकफ रफसे लेरें तो इंuben्स पैसा कमाती और कहां से क्योंकि और बता दू की और पैस इधर का मतलब बैटलग्राउड मुबाइल इंडिया कहां से पैसा कमाने क्योंकि इसमें एड दिखाए जाएंगी इसमें एड आने वाली है इधर से बहुत layer faithful का क्लेक्ट हो सकेगा और हम बात करते हैं इस गेम में आप शुरुवात में जब घुसेंगे तो आपको सबसे पहले एक पर्मिशन आपको लेने पड़ेगी उसमें होगा आपको एज लिमिट डाल दिया गया है कि पैरेंट्स कंसेंट से खेल पाएंगा अगर अगर अंदर 18 हो तो और सेम आपको उसमें भी एपेक्स लेजेंड में भी देखने को मिल जाता है जब वह बीटा वर्जन रिलीज हुआ था इंडिया में पर वही सेम बात कोई इज्जत नहीं है कुछ अंडर 18 हो या ओवर 18 हो क्या कोई देख थोड़ी ना रहा है तो यह एज लिमिट पस नाम भर का ह है सब को पता है क्या होने वाला है और लोग क्या दवान मतलब कौन सा ओला ऑप्शन चूज करने वाले और उनकी एज क्या होने वाले सब को पता है तो तो अब बात करते हैं इसके थीम के बार में तुसके थीम कैसा होगा तो जैसे कि आपको पर बैटल ग्राउंड पहले देखने को मिलते थे जो भी अपडेट और सब पहले चाइनीस वर्जिन में आते थे उसके बाद धीरे धीरे पूरे ग्लोबल और क्यार वर्जिन में लॉण्च होते थे पर मेरे को नहीं लगता है इंडियन वर्जन के साथ कुछ ऐसा होगा क्योंकि कोई भी मैं देखता हूं गेमिंग के लिए चाइना को ज्यादा प्रिफरेंस भी देते है ऐस कंपेर टू इंडिया ज्यादा तर आपकी बीटा टेस्टिंग वो टेस्टिंग ज्यादा तर मैं द साथ करण तो इस made the winner winner चिकन डिनर होता है या फिर मुर भात होता है अब देखते जब लहां मैं होता है और की आप या बल्मींन intense और को क्रिंग वाला है तो जैसे कि जो न्यूस सामने आई है जो मैं आपको बता रहा हूँ वो यह है कि जो टीम PUBG मुबाइल को कंट्रोल करती है वही टीम क्राफटन के नाम से बैटल मुबाइल को कंट्रोल करने वाली है मतलब नाम अलव होंगे पर पीछे के बैक्ग्राउंड के मेंबर जो है वो सेमी रहने वाल है तो इससे कुछ अगर इशू हो सकता है बाद में क्या पता आप देखते हैं क्या होता है तो फैक्ट की विडियो इधर ही एंड होती है यह सारे फैक्ट थे जो मैंने अपने दोनों वीडियों पर कवर किए जो अभी तक की यह जो लीक से आगे कुछ पता चलता है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो पे तो मैं सोच रहा था कि अवहा नेक्स्ट वीडियो करूं सब्सक्राइब जो पब जी अला